तीन मई को बॉलीवुड के 109 साल पूरे हो जाएँगे। इसी दिन पहली भारतीय फिल्म राजा हरिश्चंद्र रिलीज हुई थी। इस मौके पर हम आपको आज बता रहे हैं मूक फिल्मों की पहली सुपरस्टार Ruby Myers की कहानी। विदेशी मूल की Ruby Myers यानी Sulochana को भारतीय सिनेमा की पहली फीमेल सुपरस्टार का दर्जा मिला था। खूबसूरत दिखने वाली, अदाओं से भरपूर और बोल्डनेस में सबसे आगे। इनसे पहले कुछ महिलाएँ फिल्मों में आई तो जरूर, लेकिन रूबी अपने हुनर से भारत की पहली फीमेल सुपरस्टार बनी। ये उस दौर की बात है जब भारत में मूक फिल्में ही बना करती थी। फिल्मों में ना डायलॉग होते थे, ना ही गाने, लेकिन जो भी बड़े पर्दे पर रूबी को देखता, वो देखता ही रह जाता था। क्रेज ऐसा था कि जहाँ बड़े-बड़े अभिनेता महज एक सौ रुपये फीस लिया करते थे, रूबी हर फिल्म के पाँच हजार रुपये लेती थी। उस समय महाराष्ट्र के गवर्नर की सैलरी भी इनसे बेहद कम थी। 1925 में फिल्मों में कदम रखने वाली Sulochana ने करीब पैंसठ साल के फिल्मी करियर में 107 से ज्यादा फिल्मों में अभिनय किया। जब साउंड फिल्मों का दौर आया तो हिंदी में कमजोर ब्रिटिश मूल की रूबी को दरकिनार कर दिया गया। एक साल का ब्रेक लेकर रूबी ने हिंदी में महारत हासिल की और दमदार कमबैक किया। खुद की प्रोडक्शन कंपनी Rubi Pics शुरू की और हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस बन गई। आज बात होगी इन्हीं की फिल्मों में आने और कामयाबी हासिल करने की अजीब दास्तां पर, जिसने देखा देखता ही रह गया। 1907 में Ruby Myers का जन्म पुणे, महाराष्ट्र में हुआ था। खर्च उठाने के लिए रूबी एक टेलीफोन ऑपरेटर की मामूली नौकरी किया करती थी। टाइपिंग स्पीड में इनका कोई मुकाबला नहीं था और खूबसूरती ऐसी कि हमेशा आकर्षण का केंद्र रही। यही Kohinoor Film Company के Mohan Bhavnani की इन पर नजर पड़ी। मोहन ने तुरंत पूछ लिया, सिनेमा में काम करोगी? लेकिन जवाब में इनकार मिला। पहली फिल्म के बाद Ruby Myers से बनी Sulochana. उस दौर में एक्टिंग को महिलाओं के लिए बेहद असभ्य पेशा समझा जाता था। रूबी की खूबसूरती के कायल हो चुके Mohan Bhavnani ने जिद पकड़ ली और आखिरकार वो राजी हो गई। हालाँकि इन्हें अभिनय का कोई अनुभव नहीं था। ये मूक फिल्मों का दौर था जब फिल्मों में न डायलॉग्स थे और न साउंड। रूबी ने 1925 की फिल्म वीर बाला से अभिनय शुरू किया। फिल्म में इन्हें मिस रूबी क्रेडिट मिला, लेकिन इसके बाद रूबी Sulochana बन गई।
भवनानी के डायरेक्शन में बनी फिल्मों ने सुलोचना को स्टार बना दिया, लेकिन कुछ फिल्मों के बाद सुलोचना ने कोहिनूर कंपनी छोड़कर इंपीरियल फिल्म कंपनी ज्वाइन कर ली। इस कंपनी के साथ सुलोचना ने करीब सैंतीस फिल्में की। इनमें से टाइपिस्ट गर्ल 1926, बलिदान 1927, वाइल्ड कैट ऑफ बॉम्बे 1927 खूब पॉपुलर रही। 1928 से 29 के बीच रिलीज हुई फिल्मों माधुरी, अनारकली और इंदिरा बीए ने सुलोचना को कामयाब एक्ट्रेस का दर्जा हासिल करवा दिया। उस जमाने में जहां अभिनेता साइकिल से सेट पर आया करते थे, सुलोचना शेवरले और रोल्स रॉयस जैसी लग्जरी गाड़ियों से आती थी। वो जब भी अपनी गाड़ी से उतरती तो आसपास देखने वालों की भीड़ लग जाया करती थी। लोगों में दीवानगी ऐसी थी कि भीड़ के डर से सुलोचना अपनी ही फिल्म देखने बुर्का पहनकर पहुंचती थी। भारतीय महिलाओं के लिए प्रेरणा बनी सुलोचना। पर्दे में रहने वाली महिलाओं के लिए सुलोचना एक प्रेरणा बन गई। इन्होंने फिल्मों में स्विमिंग की, आज राइडिंग और स्टंट करने में भी पीछे नहीं रही। किसिंग सीन ने मचा हंगामा। हीर रांझा फिल्म में सुलोचना ने कोस्टार डी बिलिमोरिया के साथ किसिंग सीन दिया तो खूब हल्ला हुआ। सुलोचना देखते ही देखते मूक फिल्मों की सेक्स सिंबल बन गई। रील के अलावा असल जिंदगी में भी सुलोचना बोल्डनेस से लोगों का ध्यान खींच लेती थी। बोलती फिल्मों का जमाना आया तो पीछे रह गई। रूबी बेहद कामयाब थी, लेकिन जब पहली बोलती फिल्म आलमारा आई तो मेकर्स ने इनकी जगह जुबैदा को कास्ट कर लिया। कारण था रूबी का हिंदी में कच्चा होना और जुबैदा को हिंदी, उर्दू की जानकारी होना। सुलोचना को ये बर्दाश्त नहीं था। उन्होंने समय के साथ चलने के लिए फिल्मों से एक साल का ब्रेक लिया और हिंदी सीखने लगी। इसी बीच सुलोचना की सभी मूक फिल्मों को साउंड के साथ दोबारा बनाया गया। वीरबाला फिल्म माय मैन नाम से बनी। वहीं माधुरी, अनारकली, इंदिरा बीए ने फिर बॉक्स ऑफिस पर गहरी छाप छोड़ी। नई एक्ट्रेस नूरजहां, खुर्शीद, सुरैया के आने से सुलोचना की पॉपुलैरिटी कम हो गई, लेकिन उनके तेवर और महंगे शौक जारी रहे। बोल्डनेस के कारण मोरारजी देसाई ने बैन की सुलोचना की फिल्म। जुगनू फिल्म में स्टूडेंट बनी सुलोचना और प्रोफेसर बने दिलीप कुमार के बीच लव एंगल दिखाया गया। तब बॉम्बे स्टेट के तत्कालीन होम मिनिस्टर मोरारजी देसाई ने फिल्म को असभ्य और नैतिकता के खिलाफ बताते हुए इसे बैन कर दिया।
फिल्म में दिलीप कुमार और नूरजहां लीड रोल में थी, लेकिन सुलोचना फिल्म में स्टूडेंट बनी थी। पॉपुलैरिटी कम हुई तो एक्स्ट्रा बनकर किया गुजारा। जब सुलोचना की फिल्म अनारकली तीसरी बार बनी तो सुलोचना को लीड रोल की बजाय सलीम की मां जोधा बाई का साइड रोल मिला। बीना रॉय फिल्म की हीरोइन थी। खुद के महंगे शौक पूरे करने के लिए सुलोचना इसके लिए राजी हो गई। देखते ही देखते साइड रोल मिलना भी बंद हुए तो सुलोचना एक्स्ट्रा बनकर काम करने लगी। शौक बड़े थे, लेकिन कमाई नहीं। एक समय ऐसा भी आया जब सुलोचना को इंडस्ट्री में काम मिलना बंद हो गया। सुलोचना के सोने के गहने नकली गहनों से रिप्लेस हो गए। आर्थिक तंगी का दौर शुरू हुआ, लेकिन इन्होंने कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाए। पहली फीमेल सुपरस्टार से सुलोचना एक जूनियर आर्टिस्ट बन गई। सुलोचना के पास काम तो नहीं था, लेकिन इंडस्ट्री ने उन्हें भरपूर सम्मान दिया। 1973 में सुलोचना को भारतीय सिनेमा में दिए योगदान के लिए फिल्म जगत के सबसे सम्मानित Dada Saheb Phalke Award से नवाजा गया। सुलोचना लोगों की नजरों से दूर होने लगी। आखिरकार 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में गुमनाम जिंदगी जी रही सुलोचना दुनिया छोड़ गई। Thanks for watching this video. Please share, subscribe and like my channel.